आखिने पिशाचिनी से असा सर्वनाशिनी रूप रंग मोहिनी है माह रोफ की लोबिनी आपन की तू है तूतिनी तू बस अरिफ भूदनी आखिका तु अक्षिनी तू मिंद्य की है वाहिनी मुन्ना चलो मुन्ना तुम्हारा अपने भगवान के पास जाने का समय आ गया है मुन्ना तू मुन्ना तू मुन्ना तू कि अ... मुना!! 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 प्रवस्कत भी नहाँ है? यॉलो, बुलो! नहीं, यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता चैसी करनी वैसी भरनी मा, आप मुझे समझा गया शक्ती चक्रपूरा क्यों नहीं हुआ था क्योंकि भगवान इससे की वक्त का इंतजार कर रहे थे मेरी शक्तिया मुन्ना के जरिये वापसानी थी और वही हुआ गुल्ला की शक्तियों के साथ-साथ मेरी शक्तिया भी वापस आगई अब तो तुझे समझ में आ गया ना मोहना किसी भी शैतान की शक्ति बगवान की शक्ति से बड़ी हो यह नहीं सकती मैं तुझे जोरूंगी नहीं जैसे ही मेरा साया तुझे पर पड़ेगा तुझे भी मेरे साथ जाना पड़ेगा अँच नहीं मोहना रुप जाओ प्रमत्र प्रमत्रो भागगा हो बड़ेगा प्रभा अस्मा प्र्यूप का गुप आ ग्रभागगा श्मरे तुझे अरी आ क्षम्धू वरो जास याया एका की जै हमयोकी! जै हमयोकी! जै हमयोकी! ठाट जै हमयोकी! यह त्रिवार आगे क्यों नहीं जा रहा है तुद बीच में दो हुए पिया त्रिवार मुझे दो ट्रिवार मुझे यह त्रिवार झाल यह यह पिरो यह यह द्रिवार वापस क्यों आ जा रहा है? पंच और पिया का वार खाली क्यों जा रहा है? पंच पिया मुन्ना को मुन्ना ही मार सकता है मुन्ना को पंच मासा ही कह रही है? मुहना की मौत हमारे मुन्ने के हाथों लिखी पंच प्रिवार वापस का रहा है यहाँ प्रिवार वार रहा है लिखी । ह। । । । । । । । प्सुजि नेल अतां धि करेजर प्सु नेला भाल सर जी हमको लग रहा है कि हमें उस लड़की को साथ ले आना चाहिए था कहा है कि उसको चोट भी लगी थी और ब्योज भी थी हमारे कहने का मछलब यह है कि अगर उसको साथ ले आते तो उसका मरह पट्टी भी तो हो जाता na अगर उस लड़की को साथ ले आते न तो वह राक्षष भी पीचे पीचे यहीं आ जाता भूल गए उस राक्षस ने लड़की पर राक्षस चिन्द बना दिया था जिससे वो लड़की जहां भी जाएगी उस राक्षस को उसकी लोकेशन का पता चल जाएगा अरे कैसा बात कर रही हो सावी तुम जहां हम उस लड़की को छोड़ के आएगे हैं उहां का नेटवक इसू है बताओ का उहां उस राक्षस को सिगिनल नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा यूँकि हमने जहां उसे चुपा के रखा है वो जगा है मंदिर के नीचे है बेस्मेंट में और वो राक्षस वहां कभी पहांच नहीं पाएगा इसलिए वो लड़की वहां सेफ है शुक्र है कि दिव्या की वज़े से हम उस लड़की का पता चल गए वे डाट हम उस लड़की को वहां कब तक चुपा के रखेंगे कभी ना कभी तो भाहर लाना ही पड़ेगा ना और तब तो राक्षस को पता चल जाएगा सही का तुम्हें इसलिए सबसे पहले हमें उस राक्षस जिन के तेज को चुपाने का तरीका टून ना होगा मतलब फिर से हम लोगों को इतनी किताबे पढ़नी पढ़ेंगी हां करनी पढ़ी तुम्हें कुछ प्रॉब्लम है नहीं नहीं हमको कोई प्रॉब्लम नहीं हम तो सोच रहते वही पुराना अला तरीका पना लेते वीभूती वाला एक बार फूके किताब का मालूम पढ़ गया तो फिर से एक बार फूक देते तो हमें वो किताब भी पता चल जाती जिसमें ये चिन छुपाने का तरीका लिखा हुआ है कहा है सर जी गलत बोलने हैं हो गया डास अब आप ही बताईए क्या करना है